दोस्तों, इस करंट अफेयर्स वीडियो में 11 इंपॉर्टेंट टॉपिक और एक से बढ़कर एक दुनिया और भारत में जिसकी ज़बरदस्त चर्चा हो रही है, तो इन सब पर बात करेंगे एक एक करके, इनके बारे में डिटेल बताएंगे। और हाँ, हम लोगों ने अब हिंदी के साथ साथ इंग्लिश का भी पीडीएफ देना डेली का शुरू कर दिया है, तो आप वो देख सकेंगे। ओके, Sarkari Job News का जो ऐप है उस पर। तो शुरू करते हैं दोस्तों बिना देर के हुए। और पहला क्वेश्चन, किस इंटरनेशनल कोर्ट ने रूसी प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी किया है? आंसर क्या होगा इसका? ये सारे इंटरनेशनल कोर्ट हैं, इनमें से आंसर है International Criminal Court, आईसीसी कहते हैं शॉर्ट में इसमें। इसे न्यूज़ आप देख रहे हैं द हिंदू में कि आईसीसी के जजेस ने अरेस्ट वारंट जारी किया है पुतिन के खिलाफ। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है और ये आईसीसी है क्या, इन सब पर बात करते हैं। मुख्य टॉपिक देख लेते हैं क्या क्या बात करेंगे। जैसे International Criminal Court क्या है, आईसीसी। आईसीसी ने गिरफ्तारी का वारंट क्यों जारी किया है, क्या पुतिन गिरफ्तार होंगे, इसकी स्थापना कब हुई थी यानी आईसीसी की, इसके अधिकार क्या हैं और अधिकार क्षेत्र क्या है, और किस तरह के अपराध के लिए ये आईसीसी बना हुआ है और वहाँ पर सुनवाई होती है। तो आपको पता होगा कि रूस और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है। एक बार मैप के थ्रू भी देख लेते हैं। ये रूस रहा और ये यूक्रेन रहा, और 24 फरवरी को एक साल पूरा हो चुका है, मतलब एक साल से ज़्यादा हो गया है। और रूस ने इसके करीब 16% हिस्से पर कब्जा कर लिया है, ये सारे जो हिस्से हैं इन सब पर, और मुख्य तौर पर यहीं पर लड़ाई चल रही है। तो इस दौरान बहुत सारे ऐसे मामले सामने आए जो कि यूक्रेन की ओर से ये बताया गया कि युद्ध अपराध हुआ है, यानी पुतिन के सैनिकों ने अत्याचार किया है बच्चों के साथ, महिलाओं के साथ और आम नागरिकों के साथ। ठीक है, तो सवाल यह है कि आईसीसी ने यानी International Criminal Court ने किसकी गिरफ्तारी का वारंट जारी किया है, किन किन के खिलाफ? दो लोग हैं ऐसे, एक तो रूसी प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जो फोटोग्राफ में देख रहे हैं आप, और दूसरी है रूस की child right commissioner Maria Lvova Belova, इधर देख रहे हैं आप। तो ये जब डिसीजन हुआ उसके बाद इन दोनों ने मुलाकात की, बैठक भी की है। द हिंदू की रिपोर्ट ये कह रही है। आगे बढ़ते हैं इस मुद्दे पर। अब समझ लेते हैं कि International Criminal Court के बारे में, इसका मुख्यालय कहाँ है? The Hague में, नीदरलैंड, वहीं पर जहां पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है। ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से अलग चीज़ है International Criminal Court. एक बार मैप के थ्रू चलते हैं, the Hague चलते हैं, नीदरलैंड चलते हैं और मुख्यालय की बिल्डिंग भी दिखाते हैं, फिर आपको और डिटेल बताएंगे।
ओके, तो ये रहा हमारा प्यारा भारत। और नीदरलैंड कहाँ पर है? वो है यूरोप में। यहाँ वाला जो पूरा हिस्सा है वो यूरोप है और ये रहा नीदरलैंड। और यहीं पर द हेग शहर है, वहीं पर मुख्यालय है International Criminal Court का। ये वाली जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं वही है। ये जो अदालत है आ, वो आप ध्यान रखिएगा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से अलग है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी द हेग में ही है, लेकिन ये क्या है, International Criminal Court है। ठीक है, इसके प्रेसिडेंट कौन है? पीओ टू हॉफमान्स्की। ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 जुलाई 2002 को। सदस्य देश कितने हैं, मेंबर कंट्री 123 हैं। और ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी हुआ था कब? 1998 में। तो और उसका नाम था Rome Statute of the International Criminal Court. उसी के तहत इसकी स्थापना की गई थी 1 जुलाई 2002 को। सदस्य देश 123 हैं, भारत इसका सदस्य नहीं है, भारत ने ट्रीटी पर साइन नहीं किया था। ओके, किन किन देशों ने साइन किया था और कौन कौन से ऐसे देश हैं उसको मैप के थ्रू भी देख लेते हैं। तो आप देख लीजिए जो ग्रीन कलर का है, जितने जो भी देश हैं ग्रीन कलर में इस मैप में, तो वो सब इसके मेंबर हैं। ओके, उन्होंने साइन किया हुआ है और उन्होंने रेटिफाई भी किया हुआ है। इसके अलावा जो येलो कलर के हैं उन लोगों ने साइन तो किया है लेकिन रेटिफाई नहीं किया। रेटिफाई मतलब पुष्टि करनी पड़ती है उस सरकार को। और ये वाला जो कलर का दिख रहे हैं आप हिस्सा, जैसे अमेरिका भी है, तो उसने साइन किया था लेकिन फिर विड्रॉ कर लिया उसने। ओके, और जितने रेड कलर में, और रूस भी, उसने भी साइन किया था इसके लिए आईसीसी में मेंबर कंट्री बनने के लिए, लेकिन फिर उसने भी विड्रॉ कर दिया। उसने कहा कि हम नहीं बनेंगे इसके मेंबर। ओके, और बाकी जो रेड कलर में दिख रहे हैं देश, उन सब ने साइन ही नहीं किया और इसका मेंबर कंट्री नहीं है। और यहाँ ख़ास बात है कि आईसीसी का जो अधिकार क्षेत्र है उन्हीं देशों में है जिसने Rome Statute of the International Criminal Court treaty पर साइन किया था और उसे रेटिफाई किया था। 123 कंट्री। अब सवाल यह है कि किस तरह के अपराध के लिए ये आईसीसी है, कौन कौन से? जेनोसाइड यानी नरसंहार, दूसरा है क्रिमिनल अगेंस्ट ह्यूमैनिटी यानी मानवता के खिलाफ अपराध, तीसरा है वॉर क्राइम्स यानी युद्ध अपराध, और चौथा है द क्राइम ऑफ एग्रेशन यानी आक्रामकता का अपराध। अब सवाल है कि International Criminal Court ने गिरफ्तारी का वारंट क्यों जारी किया है? देखिए, यूक्रेन में वार क्राइम का आरोप है पुतिन पर। कोर्ट ने यह कहा है कि पुतिन यूक्रेनी बच्चों के अपहरण और डिपोर्टेशन के अपराध के लिए जिम्मेदार हैं।
कोर्ट ने यह कहा है कि उनके पास उचित आधार हैं कि उन्होंने, यानी पुतिन और बोलोवा, उन्होंने दोनों ने न सिर्फ अपराधों को अंजाम दिया बल्कि इसमें दूसरों को मदद भी दी। दरअसल मामला यह है कि आईसीसी के प्रोसिक्यूटर करीम खान, उन्होंने करीब एक साल पहले जब युद्ध शुरू हुआ था उसी के जस्ट बाद यूक्रेन में संभावित युद्ध अपराधों, यानी जो रूस ने किया युद्ध अपराध, उसके अलावा मानवता के खिलाफ जो अपराध हैं, नरसंहार हैं, ये सब की इंक्वायरी शुरू की थी और उसी की रिपोर्ट जब आई है तो फिर अदालत ने ये फैसला सुनाया है। अब यहाँ पर सवाल होता है कि क्या पुतिन गिरफ्तार होंगे? तो जैसे मैंने अभी जस्ट पहले बताया मैप में कि International Criminal Court का अधिकार क्षेत्र वहीं तक है जिन लोगों ने उस ट्रीटी पर साइन किया हुआ है और रेटिफाई भी किया हुआ है, यानी सहमति सरकार की ओर से जताई हुई है। तो International Criminal Court का ये जो वारंट है वो गिरफ्तारी का तो जारी तो हो गया है, लेकिन उसके पास गिरफ्तारी की शक्तियां नहीं हैं। ओके, सिर्फ उन्हीं देशों में अपने अधिकार का इस्तेमाल कर सकता है वो जहां पर इस कोर्ट की स्थापना करने के लिए जो ट्रीटी थी उस पर उन देशों ने सिग्नेचर किया हुआ। चूँकि रूस इस ट्रीटी का मेंबर नहीं है इसलिए पुतिन की गिरफ्तारी नहीं होगी। ओके, यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने क्या कहा, ये जब पूरी स्थिति आई, रिपोर्ट आई, आदेश आया कोर्ट का, तो यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की, उन्होंने कहा कि ये तो महज शुरुआत है, अभी देखिए आगे बहुत सारी कार्रवाई होगी पुतिन पर। तो ये तो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक, मतलब इम्पोर्टेंट जो तथ्य थे वो आपने जाने। यहाँ जो पॉलिटिक्स है उसके बारे में भी मैं बता देना चाहता हूँ। दरअसल रूस एक साल से लड़ रहा है युद्ध, ठीक है, उसकी आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब हुई है, लेकिन इस युद्ध में यूक्रेन को सीधे तौर पर मदद नहीं दे पा रहे हैं तमाम अमेरिका, यूरोपीय देश। सैंक्शन लगा रहे हैं रूस पर, उससे परेशानी हुई है रूस को, लेकिन युद्ध लगातार जारी है और अमेरिका और तमाम जो यूरोपीय देश हैं वो चाहते हैं कि किसी तरीके से रूस जो है वो वहाँ उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए। तो एक कोशिश अमेरिका और यूरोपीय देशों की ओर से ये हुई है कि नरसंहार और युद्ध अपराध, बच्चों के साथ जो युद्ध अपराध है, उन सब का मामला बनाकर और पुतिन को कोशिश की जाए कि क्रिमिनल घोषित करने की, ठीक है। तो यहाँ पूरी जियोपॉलिटिक्स है, यानी भू राजनीति चल रही है, कुछ होना होना नहीं है इस आदेश से, ठीक है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों इसका जो भी मैं बता रहा हूँ वो सब पीडीएफ अवेलेबल है इंग्लिश और हिंदी दोनों में, तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ लिंक भी है। और हाँ, अब तक का टोटल करंट अफेयर्स पीडीएफ भी है, यानी जनवरी से मार्च तक का, और 2022 का भी, 2023 के साथ 2022 का भी, और वो आप ले सकते हैं वन ईयर के मेंबरशिप के जरिए। मेंबरशिप है उसके जरिए मिलता है पीडीएफ करंट अफेयर्स का, वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली, और वो भी कई तरह के वन लाइनर होता है, एमसीक्यू होता है और एमसीक्यू विद नोट्स होता है, जैसे मैं आपको बताता हूँ। इसके अलावा मॉक टेस्ट है करंट अफेयर्स का, वीकली और मंथली, और तमाम एग्जामिनेशन के लिए टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। यूपीएससी हो गया, बीपीएससी हो गया, यूपीपीएससी हो गया, एमपीपीएससी हो गया, एसएससी के तमाम एग्जामिनेशन वो सब हैं। ओके, और बुक्स पर डिस्काउंट मिलता है। तो ये पूरा मेंबरशिप वन ईयर का है और डिस्काउंट चल रहा है फिफ्टी परसेंट। डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, बहुत मामूली सी रकम में ये है, आपके बहुत काम आएगी। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, महत्वपूर्ण है ये भी। अमेरिका में आयोजित युद्धाभ्यास सी ड्रैगन 23 में किन देशों की फोर्स ने हिस्सा लिया है? आंसर होगा इसका भारत, कनाडा, अमेरिका, जापान और दक्षिण कोरिया। ठीक है, न्यूज़ भी आप देख रहे हैं, इंडियन नेवी ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। ये युद्धाभ्यास सी ड्रैगन नाम है इसका, द्विवार्षिक है, बहुपक्षीय यानी मल्टीलैटरल है, तभी तो इतने सारे देश हैं, भारत, कनाडा, अमेरिका, जापान और दक्षिण कोरिया। और 2023 में ये तीसरा संस्करण है। ओके, यानी ये मल्टीनेशनल एंटी सबमरीन वारफेयर है। कब और कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो 15 से 30 मार्च तक अमेरिका के गुआम में आयोजित हुआ है। और ये देख रहे हैं पी एट आई जो विमान है, सर्विलांस विमान है, उसके साथ पूरी टीम पहुंची है इंडियन नेवी की। कहाँ पर आयोजित किया गया है? अमेरिका के गुआम में। गुआम कहाँ है? गुआम है प्रशांत महासागर क्षेत्र में। एक बार मैप के थ्रू दिखाते हैं तब आपको पूरा समझ में आएगा। ओके, तो ये रहा प्यारा भारत हमारा, और अब चलते हैं अमेरिका। ठीक है, अमेरिका बढ़ते हैं आगे। ये रहा मैप में अमेरिका। ओके, लेकिन गुआम कहाँ है? अमेरिका का एक द्वीप है और वो है प्रशांत महासागर में। मुख्य जो क्षेत्र है अमेरिका का उससे बहुत दूर है। यहाँ पर देख रहे हैं आप ये वाला जो हिस्सा है, और अगर हम इसे जूम करेंगे और ज़्यादा तो देखते हैं द्वीप को, ये है गुआम, और यहीं पर अमेरिका ने बेस बनाया हुआ है। ठीक है, एयरफोर्स का भी है, नेवी का भी बेस है यहाँ पर, और यहीं मल्टीनेशनल ये अभ्यास, क्या नाम है इसका, सी ड्रैगन अभ्यास आयोजित किया गया है।
ठीक है, तो इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं? तो इसमें एक तो अमेरिका है यहाँ, दूसरा यहाँ पर है कौन सा, कनाडा। ठीक है, और कौन-कौन से देश हैं? तो उसमें हो गया जापान, ये यहाँ पर जापान हो गया, ये है दक्षिण कोरिया और इंडिया। तो इतने सारे देश इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और इसमें हिस्सा लेने के लिए भारत का जो समुद्री टोही विमान है पी एट आई, उसने पार्टिसिपेट किया। इस अभ्यास के जरिए पनडुब्बी रोधी प्रशिक्षण, रणनीति, प्रक्रिया, इन सब पर ध्यान दिया जाएगा। यह अभ्यास 2015 में शुरू हुआ था और अमेरिकी नेवी आयोजित करती है। ठीक है, तो सी ड्रैगन में शामिल तमाम जो देश हैं उनके फोर्स का नाम क्या है? तो भारत के इंडियन नेवी, अमेरिका का अमेरिकन नेवी है, जापान का जो है ना वो Japan maritime self defence force ने पार्टिसिपेट किया। वहाँ पर नेवी नाम नहीं है जापान में, क्यों? क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद बहुत सारे उस पर प्रतिबंध लगे थे और प्रतिबंध में ये भी था कि वो सेना नहीं रख सकता है, तो सेल्फ डिफेंस के नाम पर उसने नौसेना रखी हुई है, इसलिए नाम इसका Japan maritime self defence force है। और कनाडा की ओर से एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया है, ठीक है, रॉयल कैनेडियन एयरफोर्स। अब यहाँ पर सवाल हो सकता है कि रॉयल क्यों लगा हुआ है? दरअसल कनाडा जो है ना, आ, उसका जो राष्ट्राध्यक्ष है वो ब्रिटेन के जो महाराज होते हैं यानी किंग, वो होते हैं। ठीक है, तो हेड ऑफ द स्टेट वही है, तो इसलिए रॉयल लगा हुआ है यहाँ पर। चलिए आ, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण है। एशिया का सबसे बड़ा Aahar 2023 mela कहाँ पर आयोजित हुआ है? ये international food and hospitality fair है। आंसर होगा इसका दिल्ली का प्रगति मैदान। ठीक है, न्यूज़ है द हिंदू में, और देख रहे हैं आप Asia biggest international food and hospitality fair है, दिल्ली में आयोजित किया गया है। दिल्ली में कहाँ? तो प्रगति मैदान में। कब से कब तक आयोजित किया गया है ये आहार मेला? 14 से 18 मार्च तक। यहाँ सवाल होगा कि किस मंत्रालय के सहयोग से ये आयोजन हुआ है? तो ministry of food processing industry, okay, उसके द्वारा। तो उसके मंत्री कौन है? केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस। और एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री भी इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। Aahar 2023 mela उद्देश्य यही है कि जो हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री है यानी आतिथ्य उद्योग है, उसकी क्षमता को प्रदर्शित करना, पूरी दुनिया में दिखाना कि देखो हमारे पास इतनी अच्छी पूरी क्षमता है, विदेशी जो कस्टमर है उन तक मैसेज पहुंचाना, तकनीक के बारे में बताना, सर्विसेज जो बेहतर उसके बारे में बताना। तो यहाँ पर तमाम थोक विक्रेता, शेफ, कैटरर, होटल और रेस्तरां के मालिक, उन सबने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है, वहाँ पर दिखाया है कि किस तरीके से हम हॉस्पिटैलिटी के क्षेत्र में कितने बेहतर हैं। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, कितने राज्यों में 781 किलोमीटर के green national highway corridor project के लिए केंद्र सरकार ने वर्ल्ड बैंक से लोन समझौता किया है? इसका आंसर होगा बी और सी, यानी राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश, इसके अलावा आंध्र प्रदेश। तो ये चार राज्य हैं और इसी इन्हीं चार राज्यों के लिए ये समझौता किया गया है वर्ल्ड बैंक से। Green national highway corridor project है, शॉर्ट में कहेंगे इसे GNHCP। इसके निर्माण के लिए केंद्र सरकार ने और वर्ल्ड बैंक ने साइन किया है समझौता। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने राज्यसभा में एक लिखित उत्तर में ये जानकारी दी। दरअसल एक सवाल हुआ था कि नेशनल जो green national highway corridor project है उस पर क्या डेवलपमेंट हो रहा है, तो ये हो रहा है। ठीक है, तो एक इंपॉर्टेंट बात है और इसके बारे में कुछ तथ्य ये है। लंबाई कितनी है इसकी? 781 किलोमीटर। किन राज्यों में होकर मतलब ये हाईवे इस तरह का प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, तो राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश। लागत कितनी है इसकी? बारह सौ अट्ठासी दशमलव दो चार मिलियन अमेरिकी डॉलर, यानी 1288.24 मिलियन अमेरिकी डॉलर। ठीक है, अगर हम रुपए में कहेंगे तो ये 7662 करोड़ रुपए के आसपास होता है। अब इसमें से वर्ल्ड बैंक से कितना सरकार लोन ले रही है इसके डेवलपमेंट के लिए, तो 500 मिलियन यूएस डॉलर, यानी ये हो जाता है 4128 करोड़ रुपए, रुपए में अगर हम कन्वर्ट करेंगे। हालांकि रुपए का भाव बढ़ता घटता रहता है तो ये फ्लेक्सिबल है, लेकिन ये मूल चीज़ है। तो इस प्रोजेक्ट के तहत सड़क निर्माण को इस तरह से किया जाएगा जिससे कार्बन फुटप्रिंट कम से कम हो और स्वच्छ वातावरण को बढ़ावा मिल सके। ठीक है, कार्बन फुटप्रिंट मतलब उससे जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं वो कम, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया और भी जो गैसें हैं, जो ग्रीन हाउस गैसें हैं उसका उत्सर्जन कम हो, ऐसा ये हाईवे बने। और ये प्रोजेक्ट जो है वो इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोग को बढ़ावा देगी, कुछ ऐसी व्यवस्था वहाँ पर की जा रही है। ओके, कोशिश है कि रोजगार पैदा करके व्यापार वाणिज्य की स्थिति को भी और बेहतर किया जाए। ठीक, तो ये जो प्रोजेक्ट है ना वो किस नीति के तहत सरकार के हैं, तो वह है हरित राजमार्ग नीति 2015। ठीक है, इसके तहत ये है। और इस नीति की कुछ विशेषताएं हैं, जैसे green national highway corridor project बनाया जाए, ओके, यानी हरित राजमार्ग कॉरिडोर बनाया जाए। मकसद यही है कि देश भर के जो निजी क्षेत्र हैं, किसान हैं, वन विभाग है, सरकारी संस्था है, इन सबको पार्टिसिपेट किया जाए और पर्यावरण के अनुकूल हाईवेज़ का डेवलपमेंट हो। ठीक है, जो नेशनल हाईवे है उसके किनारे पेड़ पौधे लगाए जाएं बड़े पैमाने पर, ताकि जो एयर पॉल्यूशन है और धूल के जो समस्या है वो कम कर सकें। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। और आपसे एक ही अपील है कि इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लेना, और घंटी का एक बटन है बेल आइकन, उसे दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल पाएगा। ओके, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों को पसंद आए तो। तो क्वेश्चन होगा अगला, राजस्थान सरकार ने मार्च 2023 में राज्य में कितने नए जिलों के गठन का ऐलान किया है? नए जिले बनाए गए हैं वहाँ पर। आंसर होगा उन्नीस, नाइनटीन। अशोक गहलोत वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और 19 न्यू डिस्ट्रिक्ट वहाँ पर बनाने का ऐलान कर दिया है उन्होंने। इससे रिलेटेड अगला क्वेश्चन फिर डिफाइन करते हैं इसको। क्वेश्चन होगा, राजस्थान सरकार ने 19 नए जिलों के गठन की घोषणा की है, तो इसके साथ अब राज्य में कुल कितने जिले हो गए हैं या हो जाएंगे कह लीजिए। आंसर होगा 50, 50। कितने? 50। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत उन्होंने 17 मार्च को विधानसभा में इसकी घोषणा की। तो राजस्थान में उन्हों-, उन्होंने कहा कि राजस्थान में 19 नए जिले और 3 नए संभाग बनाए जाएंगे। तो इसी के साथ राज्य में 50 जिले हो जाएंगे और 10 संभाग हो जाएंगे। ठीक है, और जो इसकी घोषणा हुई उससे पहले कितने जिले थे टोटल? बांसवाड़ा, पाली, सीकर, ये नए संभाग बनाए गए हैं, 3, बांसवाड़ा, पाली और सीकर। और नए जिलों के लिए उसके लिए फंड वंड करीब 2000 करोड़ रुपए के फंड का भी प्रावधान किया गया है। तो आप देख लेते हैं कि कौन-कौन से जिले बनाए जा रहे हैं वहाँ पर। जैसे जयपुर से काटकर जयपुर उत्तर, जयपुर दक्षिण, दुद्दू और कोटपुतली जिला बनाया जा रहा है। जोधपुर से काटकर जोधपुर पूर्व, जोधपुर पश्चिम, फलौदी ये बनाया जा रहा है। श्री गंगानगर से काटकर अनूपगढ़ बनाया जा रहा है। बाड़मेर से काटकर बालोतरा बनाया जा रहा है। अजमेर से अलग करके ब्यावर और केकड़ी बनाया जा रहा है अलग जिला। भरतपुर से काटकर एक डीग जिला हो जाएगा। नागौर से अलग करके डिडवाना कुचाम सिटी ये डिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। सवाई माधोपुर से अलग करके गंगापुर सिटी एक अलग बनाया जा रहा है। अलवर से काटकर खैरथल को बनाया जा रहा है। ठीक है, सीकर से अलग करके नीम का थाना अलग जिला होगा। उदयपुर से अलग करके सुलंबर, सलुम्बर, ओके, सलुम्बर एक जिला होगा। जालौर से अलग करके सांचोर एक अलग जिला होगा और भीलवाड़ा से काटकर शाहपुरा एक जिला होगा। तो 19 नए जिले वहाँ पर बनाए जा रहे हैं। इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत उन्होंने कहा ये है, आ, बताया कि क्यों ज़रूरत थी इतने ज़्यादा जिलों की, 50 ज़िले क्यों किए गए हैं, बढ़ाकर 31 से बढ़ाकर 50 किए गए। उन्होंने कहा कि भौगोलिक दृष्टि से देश का एक बड़ा राज्य तो है ही, तो उसके साथ साथ ज़िले जो है ना वो बहुत बड़े बड़े हैं और जिला मुख्यालय से 100 किलोमीटर से ज़्यादा दूर तक दायरा है। ओके, ये राजस्थान है और इसके ये वाला जो पुराना मैप है, आ, मतलब नए ज़िले बने हैं वो इसमें शामिल नहीं है, अलग अलग हो जाएंगे। जैसे जयपुर में कई सारे ज़िले हो रहे हैं, अलग अलग ज़िले हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ जोधपुर है इतना लंबा ज़िला है, नागौर है इतना लंबा ज़िला है, ठीक है, बीकानेर है यहाँ से यहाँ तक ज़िला है। तो इस वजह से क्या लोगों को बहुत कठिनाई होती है जिला मुख्यालय में जाने के लिए, और कई ज़िलों की जनसंख्या भी बढ़ी है, तो प्रशासन जो है वो परिवारों तक जो सरकारी सहायता है, सरकारी योजना है, वो सबको पहुंचाने में उसको कठिनाई होती है। तो जिला अपेक्षाकृत छोटा होने से प्रशासन, प्रबंधन और कानून व्यवस्था की निगरानी सहज और सुगम हो जाएगी, ऐसा कहना है। और उनका कहना है कि इसके जो पड़ोसी ज़िले हैं, मतलब पड़ोसी जो राज्य हैं, उन सब के ज़िलों की जो उनका दायरा है वो ठीक है, उसकी तुलना में राजस्थान में जो ज़िले हैं वो बड़े-बड़े ज़िले थे, ठीक है। अच्छा, नए ज़िलों के गठन को लेकर सरकार ने सुझाव के लिए रिटायर्ड आईएएस राम लुभाया की अध्यक्षता में, अध्यक्षता में हाई पावर कमेटी भी बनाई हुई थी। तो राजस्थान की बात कर रहे थे हम लोग, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र, राजधानी जयपुर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। राज्य आंदोलनकारियों एवं आश्रितों को सरकारी नौकरी में आरक्षण का फैसला किस सरकार ने लिया है? आंसर होगा उत्तराखंड। उत्तराखंड सरकार ने ये कहा है कि 10% क्षैतिज आरक्षण दिया जाएगा। जो राज्य का गठन होने के लिए जो आंदोलन हुआ था उसमें जो पार्टिसिपेट किया था लोगों ने, तो उनके आश्रितों को, आपको पता होगा कि उत्तराखंड की का गठन हुआ था उत्तर प्रदेश से अलग करके 9 नवंबर सन 2000 को, ठीक है। तो उससे पहले बहुत दशकों तक आंदोलन चलता रहा, तो ये हुआ है अब, और डिमांड हो रही थी बहुत पहले से कि आंदोलनकारियों के आश्रितों को आरक्षण दिया जाए नौकरियों में। तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी उन्हीं की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई और इसमें ये फैसला हुआ कि आरक्षण दिया जाएगा टेन परसेंट क्षैतिज आरक्षण। क्षैतिज आरक्षण का मतलब यह हुआ कि तमाम जनरल से लेकर और एस सी एस टी उन सब में डिवाइड कर दिया जाएगा। मतलब जितने आ, जैसे जनरल में जितनी जगह है तो उसमें से कुछ सीटें टेन परसेंट उसकी वो कर दी गई कि इसमें आंदोलनकारियों के आश्रित ही रहेंगे। ओबीसी हो गया तो उसमें भी ऐसी तरह से कर दिया, तो ये क्षैतिज आरक्षण हो गया। उत्तराखंड की बात हो रही है, गठन कब हुआ था एक बार और बताते हैं आपको, 9 नवंबर सन 2000 को। राजधानी क्या है? गैरसैंण, ग्रीष्मकालीन, और देहरादून है शीतकालीन राजधानी। ठीक है, गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अगला क्वेश्चन लेते हैं, उत्तराखंड सरकार ने विधायक निधि को 3.75 करोड़ रुपए यानी पौने चार करोड़ रुपए सालाना से बढ़ाकर कितना कर दिया? आंसर होगा 5 करोड़। तो उत्तराखंड कैबिनेट ने ये फैसला किया कि विधायक निधि को बढ़ाकर 5 करोड़ सालाना कर दिया जाए, मतलब कि 33% इजाफा किया गया है विधायक निधि में। और अगर हम इसके पड़ोसी राज्यों की बात करें उत्तराखंड की, जैसे उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश, तो वहाँ जो विधायक निधि है उससे ज़्यादा हो गया। उत्तर प्रदेश में 3 करोड़ रुपए है विधायक निधि, हिमाचल प्रदेश में 2 करोड़ रुपए सालाना है विधायक निधि, लेकिन उत्तराखंड में अब 5 करोड़ रुपए हो गए हैं। ठीक है, तो ये कैबिनेट की मीटिंग हो रही थी, उसी में ये डिसीजन हुआ है अभी मार्च में। अगला क्वेश्चन लेते हैं, वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस यानी ग्लोबल रिसाइकलिंग डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा इसका 18 मार्च को। ठीक है, 18 मार्च को मनाया जाता है। और थीम क्या है? रचनात्मक नवाचार यानी क्रिएटिव इनोवेशन। अगला क्वेश्चन, आयुध निर्माणी दिवस यानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 18 मार्च। लेकिन अब तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बची ही नहीं है, क्योंकि इनको तोड़कर और भंग करके मतलब पीएसयू बना दिया गया है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कंपनियां बना दी गई हैं। ठीक है, और ये जो दिवस है आयुध निर्माणी दिवस यानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे, ये जो कोलकाता में एक फैक्ट्री थी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री कोसीपुर, सबसे पुरानी, तो उसमें उत्पादन शुरू हुआ था 18 मार्च 1802 को, तो इसी वजह से ये दिवस मनाया जाता है। लेकिन मुझे लगता है कि अब इस दिवस की जो गंभीरता है और प्रासंगिकता है वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड अब अलग-अलग कंपनियों में बढ़ चुका है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, समीर खाखर का निधन हो गया 15 मार्च 2023 को, तो इनमें से क्या थे वो, किस वजह से पॉपुलर थे? आंसर होगा अभिनेता, एक्टर। फोटोग्राफ ये रहा इनका, 71 ईयर के थे और कई सारी फिल्मों, सीरियल, इन सब में उन्होंने भूमिका निभाई थी। अपने करियर की शुरुआत 1987 में की थी, फिल्म आई थी जवाब हम देंगे, उसके साथ उसका तो कई फिल्में उसमें वो नज़र आए थे, सीरियल में नज़र आए थे। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आज का। और आपको बताऊं कि संडे को डेली का करंट अफेयर्स नहीं आता है। ओके, संडे को क्या है तो वीकली करंट अफेयर्स देखिएगा, पूरे सप्ताह का जो करंट अफेयर्स है उसको संक्षेप में बताया जाएगा। ठीक है, वीकली करंट अफेयर्स सुबह सात बजे कल मॉर्निंग को यानी संडे को देखना मत भूलना। और डेली का करंट अफेयर्स जो है वो अब हम बात करेंगे उस पर मंडे को, मंडे की सुबह सात बजे।